नमस्ते, ये है Jolly Phonics के Group 1 की Worksheets Group 1 में 6 Sounds आते हैं Jolly Phonics में S, A, T, P, N, E ये 6 Sounds आते हैं और ये सारी Worksheets करीब 14-15 Worksheets हैं जो की इन Sounds से Related हैं ये Worksheets डीटेल में दिखाने से पहले मैं ये बता दूँ कि इस Channel पे Phonics से Related पूरी Series चल रही है मतलब अपने बच्चे को कैसे पढ़ाएं, किस सीक्वेंस में पढ़ाएं, क्या activities कराएं, worksheets कराएं और साथ ही लिखना कैसे सिखाएं, वो पूरा बताया जा रहा है और वो भी day wise lesson plan के हिसाब से जैसे अब ये Group 1 ही ले लीजे तो मैंने Group 1 का already वीडियो बना दिया है आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हैं दूसरी बात कि मैंने अपनी 4 साल की बेटी को भी ये सब चीजे करते हुए दिखाई हैं उसके लिए एक अलग वीडियो है, वो वीडियो देखना है तो भी आप I बटन में क्लिक करें वहाँ मैंने वो वीडियो का लिंक डाल दिया है यह है पहली वर्कशीट, एक बड़ा सा पेंसिल से S बना दिया है and what sound does S makes? और ये देखे, ये कुछ figures बना दिये हैं आप हाँ से ड्रॉ कर सकते हैं, चाहे तो charts ला सकते हैं, उससे आप paste कर सकते हैं या फिर पुरानी books या magazine से कट करके निकाल सकते हैं हाँ से ड्रॉ करेंगे तो बच्चा को कलर करने के लिए जादा scope मिलेगा अब करना ये है कि color S and match the correct pictures जो pictures से begin होती हैं वो बच्चे को इससे match करना है star, spider, this is a paw, तो ये match नहीं होगा socks, scissor, snail next worksheet इसी तरह की से ass sound की है small a बनाया है और वही बच्चे को pictures match करनी है जो ass sound से शुरू होती है तो apple, ये bear नहीं होगा ये है spear, ये भी नहीं होगा ambulance, arrow next worksheet, tip sound की है telephone, tip, truck, table, ship ये नहीं होगा egg, ये भी नहीं होगा next worksheet, p sound की है penguin, pyramid, ये wheat, ये नहीं होगा polar bear, ये होगा pineapple, pen next, n, needle, crow, नहीं होगा match notebook, scissor, नहीं होगा newspaper, rice, नहीं होगा and necklace, ये होगा next worksheet है, a sound की, ये last sound है sixth sound, ये truck, नहीं होगा ink pot, idli, cylinder, नहीं होगा, ये insects next sheet है कि capital letters को small letters से match करना है और फिर जो image वो beginning sound से शुरू हो रही है वो match करनी है जैसे capital a और small a तो ये दोनों match होंगे और a क्या sound निकालता है? a, तो a, alligator p, p, and what sound? p, peacock n, n, and what sound? n, notebook t, t, what sound? t, turtle s, s, what sound? s, sparrow और ये last है i, i, and what sound? i, तो ink अब next sheet है I spy things that begin with the same sound यहाँ पे letters है, यहाँ पे दो columns हैं picture के तो बच्चे को इन दोनों columns में वो pictures देखनी हैं जो same sound से शुरू हो रहे हैं और उस sound से यहाँ पे match करना है जैसे a, तो a, apple और यहाँ है air top and ten snowman, six pumpkin, pear nail and necklace and i, say ink pot and insect next is cross out the one which does not have the given sound अब यहाँ पे यह ध्यान देने वाली बात है कि हम सिर्फ beginning sound की बात नहीं कर रहे हैं हम यह देख रहे हैं कि यह sound beginning में, middle में या end में तीनों में से अगर कहीं भी आ रही है तो वो picture को वो picture ठीक है, मतलब match करती हुई है नहीं तो cross करना है जैसे sun, cake, snake तो इन दोनों में sound आ रहा है तो यह दोनों नहीं यह वाला cross out होगा apple, sorry apple, arrow, mango और यहाँ तीनों cross नहीं होंगे क्योंकि तीनों में sound आ रहा है इसमें beginning में आ रहा है इसमें middle में आ रहा है t, igloo, tent, teddy यह cross out हो जाएगा i, image, lips, igloo यह तीनों में से कोई cross out नहीं होगा इन दोनों में beginning में आ रहा है और इसमें middle में आ रहा है pencil, pot, ball यह cross out हो जाएगा N, Spoon, Nose, Net इन में से तीनों क्रोच नहीं होंगे क्योंकि इसमें end में आ रहा है और इन दोनों में barricion में N sound आ रही है Noah, Next work sheet काफी interesting है इसमें letter sounds दिये गए है ये pictures when you are written year squares इसलीए बने हैं कि आप बच्चे को scissor दे दीजए अगर Child funny scissor है तो आप दे दीजे वरना आप help कर दीजे उसको cut करने को और ये cut करके ये सारे pictures बच्चे को ये squares निकाल लेने हैं अब वो picture लगानी है वहाँ पे जहां से वो मतलब जिसका वो beginning sound है यसे ये toothbrush है तो ये cut करके यहाँ पे चिपक जाएगा toothbrush, pocket, ये क्या है? ये है sail sail, तो ये cut होके यहाँ पे चिपक जाएगा ऐसे इ, iguana, यहाँ stick होगा nose, यहाँ पे होगा socks, यहाँ पे होगा aeroplane, यहाँ पे होगा nest, here ये astronaut, यहाँ पे parrot, यहाँ पे then this is in, ये मर बॉक्स के अंदर arrow बना हुआ है तो इ, in, इधर होगा and tongue, यहाँ होगा तो cut करके paste करेंगे different type की worksheet है, बच्चा काफी enjoy करेगा next worksheet, ये blending पे आती है क्योंकि अब हमने काफी sound की practice करा दी है तो अब हमें करानी है blending और blending में, जैसे कि आप देख सकते हैं पहले simple से शिरुवात करिए तो दो हैं इस तरह की पहले ये थोड़ी simple है, इस से शिरुवात करिए तो ये circle होगा read and circle त, प, tip, प, a, s, pass, त, a, p, tap, t, i, n, tin next, प, a, n, pan, n, a, p, nap, बच्चा सो रहा है ये circle होगा next is color the beginning sound ये actually beginning sound की worksheet है और ये in blending worksheets के पहले आनी चाहिए मुझे पहले दिखानी चाहिए थी कोई बात नहीं, आप अभी देख लीजे लिकिन ये blending के पहले ये worksheet कराएगा यानि in worksheets के पहले ये worksheet कराएगा ये pig बना है तो बच्चे को identify करना है what is it? pig और जो beginning sound है उससे color करना है nut, तो n color करना है this is sad, s, igloo, i color करना है top, t color करना है ant, a color करना है और कोशिश करिए कि ये जो आप pictures बनाएगे सब ये अलग-अलग करिए and बनाना काफी असान है आपको देखने में tough, complicated लग रहा होगा मैं कैसे बनाती हूँ आप ये कहेंगे कि आपकी drawing perfect है आप बना लेती है, मेरे drawing इतनी अच्छी नहीं है बट मेरी भी इतनी अच्छी नहीं है मैं simple google करती हूँ जैसे for example pan बनाना है तो how to draw pan easy pan drawing इस तरीके से google करती हूँ और बहुत easy drawings आजाती है वो आप draw कर सकते हैं नाप के लिए भी मैंने google किया कि nap easy drawing तो कुछ नहीं आया फिर मैंने डाला baby sleeping easy drawing तो ये drawing आगई और मैंने ये draw कर दिया next worksheet write the first sound under each picture pin तो सिफ first sound लिखना है पूरी spelling नहीं लिखनी है p sandwich pineapple ant a table injection piece scarf next ये है writing practice इसमें बच्चे को writing practice के लिए करा है और ये तब कराईए जब आप कॉपी में थोड़ो का writing practice tracing करा लीजे उसके बाद इस तरीके की sheets तीजे उसको तो ये देखिए act, in, ten जो सारे words है ये word bank के words है और मैंने पूरा word bank अपने उस video में दिया है in fact इससे ज़्यादा words है वो वहाँ पे मिल जाएंगे और ये last worksheet है end sounds के लिए अभी तक हम beginning sounds करा रहे थे या सिफ end sounds बोलने को बोल रहे थे पहचानने को बोल रहे थे अब हमें लिखाना भी है तो ये net end sound क्या है last sound cap pin hat pan mat hen man cat कैसा रगा आपको वीडियो मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर बताईएगा देखते रहे ममी ट्यूबर इंडिया धन्यवाद